Hello everyone, I welcome you all once again on your own YouTube channel uh, Passport Helpline, India's only YouTube channel where you can find all the passport and visa related informations. और गाइज आज का जो वीडियो है वो काफ़ी खास होने वाला है क्योंकि आज मैं ऐसे टॉपिक पे बात करने वाला हूँ जिसको लेकर जो है मोस्ट ऑफ द पीपल काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, लोगों के मन में काफ़ी डाउट रहते हैं और एग्जैक्टली वो समझ नहीं पाते हैं कि एक्चुअल में जो है इस वर्ड का मीनिंग क्या है और आखिर उनको जो है आगे उनको क्या करना है अपनी तरफ से ताकि जो है उनका जो स्टेटस है वो चेंज हो सके। और गाइज उस स्टेटस का, उस लाइन का, पर्टिकुलर लाइन का नाम है passport physical police verification is pending. अब गाइज बहुत बार ऐसा होता है कि हमारा जो पुलिस वेरिफिकेशन है वो हो चुका होता है, मीन्स कि जैसे ही हमारा अपॉइंटमेंट होता है वहाँ पे अपॉइंटमेंट के बाद जो है हमारी फाइल जो है हमारे लोकल थाने में आ जाती है, वहाँ से हमें पुलिस वालों का कॉल आता है या फिर हम पुलिस को कांटेक्ट करते हैं या फिर पुलिस हमारे घर आती है या फिर हम थाने जाते हैं। इन सभी केसों में अल्टीमेटली होता यह है जब पुलिस वाले हमें फाइनली बोल देते हैं कि ठीक है जाइए आपका वेरिफिकेशन हो गया, और हम बड़े खुशी खुशी घर आ जाते हैं। और उसके बाद जब भी हम अपना ऑनलाइन जो है ट्रैक करते हैं passport सेवा केंद्र के वेबसाइट पे, तो वहाँ पे हमें शो होता है कि पास physical police verification is pending. तो ऐसे में हम लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा डाउट में रहते हैं कि यार ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि हमारा जो है सारा कुछ ओके हो चुका है, आ, हमने पुलिस वालों से मिल लिया है, उन्होंने हमें ओके बोल दिया है, अब ऐसे में पेंडिंग यहाँ पे क्यों शो हो रहा है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपका जो है सारा डाउट मैं क्लियर करने वाला हूं कि एक्चुअल में ऐसा क्यों होता है और आखिर जो है इसका सॉल्यूशन क्या है, या फिर आपको क्या करना है, या ओवरऑल जो है आपको इस डाउट से कैसे बाहर निकलना है। तो गाइज आप एक बात ये हमेशा याद रखें कि जो भी आप ऑनलाइन ट्रैक करते हैं अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस चेक करते हैं वो चेक करते हैं passport सेवा केंद्र के वेबसाइट पे, ठीक है। और जो आपका ये पुलिस वेरिफिकेशन होता है ये एक अलग पार्ट होता है जो कि एक पुलिस डिपार्टमेंट के द्वारा होता है, आपके लोकल थानों द्वारा। अब यहाँ पे बात यह है कि जब तक पुलिस जो है आपके फाइल को जब तक वो सिस्टम पे अपडेट नहीं करेगा, passport सेवा केंद्र का जो सिस्टम होता है, जो उनका डाटाबेस होता है, तो जब तक वहाँ पे अपडेट नहीं होगा तब तक वहाँ पे तो स्टेटस चेंज होगा नहीं। क्योंकि जब जब भी आपका जो वेरिफिकेशन होता है वो मैनुअल होता है, वो आपसे मिलेंगे, आपसे बातें करेंगे, फाइल पे सिग्नेचर करेंगे तो वो और उसके बाद जो है अप्रूव कर देंगे। तो अप्रूव होने के बाद आखिर passport सेवा केंद्र के सिस्टम को पता भी तो चलना चाहिए कि हाँ इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो अभी क्या हो रहा है। दूसरी बात यहाँ पे गाइज ये है कि जो भी आपके लोकल थाने होते हैं ये सभी जो है आपके passport के फाइल को आगे फॉरवर्ड करते हैं हेडक्वार्टर में एसपी ऑफिस को। एसपी ऑफिस में एक अलग से डिपार्टमेंट होता है passport verification का, जहां पे जो है आपकी फाइलें पहुंचती हैं और वहां से जो कंप्यूटर ऑपरेटर होता है वो आपके फाइल को वन बाई वन करके जो है passport सेवा केंद्र के वेबसाइट पे एंट्री करता है। ऐसे में जब तक आपका फ़ाइल वहाँ पे टेबल पे रखा हुआ है, तब तक तो passport सेवा केंद्र को मालूम नहीं है कि भाई आप पुलिस से मिल चुके हैं, आपका वेरिफिकेशन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो उनको जो है जब तक उनको डिजिटली कुछ प्रूफ नहीं मिलेगा, डिजिटली एंट्री नहीं मिलेगा, तब तो तब तक तो उनकी नज़र में आप बिल्कुल जो है आपका वेरिफिकेशन अभी पेंडिंग में ही है। ऐसे में हम लोग लोग ये सोचते हैं कि भाई हमने जो है आज सुबह पुलिस वालों से मिलकर आए हैं और तो शाम तक स्टेटस चेंज हो जाएगा। तो भाई थाने में इसके लिए कोई अरेंजमेंट नहीं होता है। वो जो है वीक में एक बार जितने भी उनके passport एप्लीकेशंस होते हैं वीक में एक बार वो सारे इकट्ठे करके भेज देते हैं अपने एसपी ऑफिस को। अब एसपी ऑफिस जो है बहुत सारे अलग अलग थानों से जुड़ी हुई होती है, तो वहाँ पे हजारों लाखों की संख्या में जो है passport के एप्लीकेशंस आते हैं। ऐसे में वहाँ पे जो कंप्यूटर ऑपरेटर होता है वो मैनुअली है हर एक फाइल को जो है वो सिस्टम में इंटर करता है। तो जब तक आपके फाइल का नंबर नहीं आएगा, जब तक आपके फाइल की डिटेल उस पर्टिकुलर वेबसाइट पे एंट्री नहीं किया जाएगा, तब तक जो है आपका पुलिस वेरिफिकेशन जो Physical Police Verification का जो स्टेटस है वो एज it is show करेगा। तो ऐसे में आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं यार कि मैं पुलिस से मिलकर आ गया हूं, उन्होंने बोला कि ठीक है बेटा जाओ, अब फिर भी अभी तक ऐसा क्यों दिखा रहा है। तो भाई यहाँ पे समझने वाली बात है कि दोनों अलग अलग चीजें पैरेलल हैं और जब तक वो एक नहीं होगी तब तक आपको स्टेटस चेंज नहीं होगा। इसीलिए गाइस जो भी हम पुलिस वालों से मिलते हैं, जब हमारा फाइल वहां पे वो लोग सिग्नेचर करके ओके कर देते हैं, तो जब तक वो अपने एसपी ऑफिस को फॉरवर्ड नहीं करेंगे और वहां फॉरवर्ड होने के बाद भी जब आपके फाइल का नंबर आएगा वो एंट्री करेंगे, उसके बाद ही वहां पे जो है आपका passport सेवा केंद्र के वेबसाइट पे आपका स्टेटस वहां पे चेंज होगा और वहां पे आपका स्टेटस स्टेटस एक नया आ जाएगा कि police has submitted a clear report of your file. उसके बाद जो है आपके passport का प्रिंटिंग जो है वो इनिशिएट कर दिया जाएगा। ऐसे में दोस्तों इस छोटी सी चीज के लिए आप लोगों को कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आपका रोल सिर्फ वहीं तक था जब जब आपको पुलिस से मिलना था, उनसे बातें करनी थी, उनको डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिखाने थे। एक बार जब उन्होंने बोल दिया ओके ठीक है अब आप जाएं, हो गया, तो आपको बिल्कुल नहीं फिक्र हो जाना है। अब सारा जो है जो आगे का जो भी प्रोसेस है वो सभी कुछ जो अलग अलग डिपार्टमेंट के लोग होते हैं वो करेंगे। आपको अपने साइड से कुछ नहीं करना है, बस वेट करना है कि कब आपका नंबर आएगा और कब आपका स्टेटस चेंज हो जाएगा। तो I hope guys इस छोटे से वीडियो से आप पूरा ये सिचुएशन समझ गए होंगे कि एक्चुअल में जो है ट्रैकिंग में हमें ये कुछ और शो होता है, एक्चुअल में हमारे साथ कुछ और होता है, तो आखिर ये होता क्यों है। दोस्तों दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें। जय हिंद।